Hello friends, welcome to Sagar English classes. Sagar English classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस Video ke madhyam se ham log सीखने वाले हैं एक Essay Writing के बारे में, और एसे राइट करना है My Favourite Book पे। अब देखिए, यहाँ पे तो फ़िलहाल मैंने My Favourite Book में रामचरितमानस को लिख रखा है। आप यहाँ पे किसी भी बुक के बारे में लिख सकते हैं जो आपकी फेवरेट बुक हो, लेकिन उस Favourite Book पर एसे लिखेंगे कैसे, उसके लिए कौन-कौन से हिंट्स होंगी, कौन-कौन से पॉइंट्स हमको अच्छे से तैयार करने होंगे। तो चलिए हम लोग आज सीखते हैं इसी My Favourite Book पे एसे कैसे लिखा जाए। तो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये हमारा टॉपिक है The Book I Like Most, या कह लीजिए My Favourite Book. ज़रूरी नहीं है कि एक ही प्रकार से आपके जो है टॉपिक को दिया जाए। अभी यहाँ पे लिखा गया है The Book I Like Most, वह किताब जिसे मैं सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ, ऐसे भी दिया जा सकता है एग्ज़ाम में, या फिर My Favourite Book करके भी दिया जा सकता है। अब दोनों में से कोई भी टॉपिक मिले आपको इससे यही राइट करना है। और सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट आपको क्या राइट करना है, तो name of the book and its author. सबसे पहले आपको परिचय कराना है उस बुक से जो आपकी फेवरेट है, और उस बुक के आथर यानी लेखक के बारे में जिसने उस बुक को राइट किया है। नेक्स्ट आपको टॉपिक डालना है brief summary of its contents. भाई इसमें जो जो कंटेंट्स हैं, जो जो बातें हुई हैं, जो घटनाएँ हुई हैं, उन कंटेंट्स का ब्रीफ समरी करना है, यानी संक्षेप में सारांश लिखना है थोड़े शब्दों में। और अगर बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो यहाँ पे है चीफ अट्रैक्शन, मुख्य आकर्षण। इस पुस्तक का मुख्य आकर्षण क्या है, लोग इसकी ओर क्यों आकर्षित होते जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है रीजंस फॉर your liking, यानी आप इस पुस्तक को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, तो इसके रीजंस क्या हैं, कारण क्या हैं, क्यों आप इस पुस्तक को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट वाले टॉपिक को हम जो है, फर्स्ट वाली हेडिंग को हम लोग समझते हैं। फर्स्ट हेडिंग है name of the book and its author, किताब का नाम और उसके लेखक का नाम। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, My Favourite Book is Ramcharitmanas. चूँकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ हमारा टॉपिक क्या है, रामचरितमानस। इस पुस्तक पे हम लोग क्या करेंगे, एक निबंध लिखेंगे। तो My Favourite Book is Ramcharitmanas, मेरी सबसे जो पसंदीदा पुस्तक है वो कौन सी है, रामचरितमानस है।
Its author is Goswami Tulsidas, और इसके जो ऑथर हैं, लेखक हैं, वो हैं Goswami Tulsidas. Who was a famous Hindi poet, जो कि एक प्रसिद्ध हिंदी के कवि थे। क्या थे? हिंदी के प्रसिद्ध कवि थे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा जो सेकंड वाला पॉइंट बोला गया था, brief summary of its contents, ठीक है, कि इसके जो कंटेंट्स हैं उसका ब्रीफ समरी लिखना है, संक्षेप में सारांश लिखना है। तो देखो यहाँ पे क्या क्या हुआ इस पुस्तक में, किस चीज़ के बारे में लिखी गई है। तो स्टार्ट करते हैं। क्या है brief summary of the book. यहाँ पे क्या देखिए, Ram was the eldest son of king Dasharath of Ayodhya. जो अयोध्या के राजा दशरथ थे उनके सबसे एल्डेस्ट सन, सबसे बड़े पुत्र थे कौन? राम। कौन थे? राम। तो यहाँ पे ऐसे भी कह सकते हैं कि राम अयोध्या के राजा दशरथ के सबसे बड़े पुत्र थे। The king sent Ram to the forest for fourteen years. राजा ने राम को जंगल भेजा, कितने समय के लिए? फॉर फोर्टीन ईयर्स, यानी चौदह साल के लिए जंगल भेज दिया, वनवास भेज दिया, ऐसे कह सकते हैं। At the request of his wife Kaikeyi, और किसके कहने पर, किसके भी रिक्वेस्ट करने पे भेजा था? तो राजा दशरथ की एक पत्नी थी कैकेयी, जिनका नाम था। तो कैकेयी के रिक्वेस्ट करने पर, विनती करने पर राजा ने श्री रामचंद्र जी को चौदह वर्ष के लिए वनवास भेज दिया। Ram went to the forest with his wife Sita and younger brother Lakshman. Ram went to the forest, Ram जंगल को चले गए, किसके किसके साथ गए? विद his wife Sita, अपनी पत्नी सीता के साथ, एंड यंगर ब्रदर लक्ष्मण, और छोटे भाई लक्ष्मण के साथ। इन द फॉरेस्ट, जंगल में क्या होता है जंगल में? Sita was carried off by Ravan the king of Lanka. Sita को कैरिड ऑफ, उठा लिया गया, यानी बलपूर्वक उठा लिया गया, या कह लीजिए कि जो है उनको ले जाया गया। कहाँ ले जाया गया भाई, किसके द्वारा ले जाया गया? तो बाई रावण, रावण के द्वारा। कहाँ? लंका को। जो रावण था कौन? The king of Lanka, यानी लंका का राजा था। तो जंगल में क्या हुआ कि लंका के राजा रावण के द्वारा सीता को बलपूर्वक उठा लिया गया। सो अतः राम किल्ड रावण, राम ने रावण को मार डाला। आफ्टर अ फायर्स बैटल, एक बहुत भयंकर युद्ध होने के बाद राम ने रावण को मार डाला। Then he return to Ayodhya and ruled the country wisely. फिर उसके बाद वो अयोध्या को लौट आते हैं और अपने पूरे कंट्री पे, यानी अपने पूरे क्षेत्र पे, अयोध्या नगरी पे क्या करते हैं? शासन करने लगते हैं। वाइजली, बुद्धिमत्तापूर्वक, अर्थात बड़ी ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपने राज्य पर शासन करने लगते हैं। अब देखिए जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट हेडिंग जो आ रहा है, इसमें कह रहा है chief attraction of the book. इस किताब का जो मुख्य अट्रैक्शन है, मुख्य आकर्षण है, वो क्या है, लोग क्यों इसकी ओर आकर्षित होते जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखो बोला गया है, The chief attraction of the book is its ideal characterization. जो चीफ अट्रैक्शन है, मुख्य आकर्षण है इस किताब का, वो क्या है? इट्स आइडियल कैरेक्टराइजेशन। इसका आइडियल का मतलब होता है आदर्श और कैरेक्टराइजेशन का मतलब होता है पात्रीकरण, यानी जो पात्र इसमें हैं, पात्र का मतलब है जिन जिन लोगों ने इस पुस्तक में अपनी भूमिका निभाई है, जिनको कोई ना कोई पात्र बनाया गया है, जैसे राम हो गए, लक्ष्मण हो गए, भरत हो गए, है ना। तो जो ये जो आइडियल कैरेक्टराइजेशन है, यही इस किताब का सबसे मुख्य आकर्षण है। Ram was very brave, noble and courageous. Ram को बताया गया है कि ही वॉज वेरी ब्रेव, बहुत ही बहादुर थे, नोबल श्रेष्ठ थे, एंड करेजियस और साहसी थे। Lakshman was an obedient brother. Lakshman क्या थे? एक बहुत ही आज्ञाकारी भाई थे या आज्ञा का पालन करने वाले भाई थे। Sita was an ideal wife, और सीता एक आदर्श पत्नी थी। Bharat had no love for kingdom, और भरत एक ऐसे भाई थे जिनको नो लव फॉर किंगडम, अपने राज्य से कोई प्रेम नहीं था, अर्थात राजगद्दी पाने का कोई लालच, कोई राजगद्दी का इनको जो है लालच था ही नहीं, राज्य का या राज्य को पाने का ऐसा कोई इनका जो है विचार नहीं था। He kicked off the kingdom of Ayodhya like football. जैसे फुटबॉल पे लात मारी जाती है, ऐसे ही इन्होंने जो अयोध्या का किंगडम था, राज्य था, उस राज्य को क्या कर दिया, लात मार दी, अर्थात राज्य लेने से इनकार कर दिया। ठीक है, और नेक्स्ट हेडिंग जो यहाँ पे बोली गई है, इसमें बोला गया है रीजंस ऑफ माई लाइकिंग। इस किताब को पसंद करने के मेरे रीजंस क्या हैं, कारण क्या हैं, क्यों मैं इस किताब को पसंद करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है I like the book very much. इस किताब को मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। क्यों पसंद करता हूँ? इट्स लैंग्वेज इज़ सिंपल, क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज है, भाषा बहुत ही सिंपल है, सरल है। एंड म्यूजिकल, और संगीतमय है। भाई जब रामायण को, रामचरितमानस को पढ़ा जाता है तो गाने की तरह गा करके, ठीक है, म्यूजिक की तरह, है ना, गा करके पढ़ा जाता है। तो इसकी जो लैंग्वेज है बहुत ही सिंपल है, सरल और म्यूजिकल, संगीतमय है। It depicts the picture of an ideal society. और ये किताब जो है ये क्या करती है, डिपिक्ट्स दर्शाती है या कह लीजिए वर्णन करती है किस चीज़ का, picture of an ideal society, एक आदर्श समाज की तस्वीर को दर्शाती है। किसको? एक आदर्श आइडियल सोसाइटी, आदर्श समाज के पिक्चर को यानी तस्वीर को दर्शाती है।
It points out that the evil is punished in the end and the good prevails. It points out, यह ये भी दर्शाती है कि जो एविल है, बुराई, वो पनिश्ड की जाती है, दंडित की जाती है। इन द एंड, अंत में, अंत में बुराई को दंडित किया जाता है। एंड गुड प्रीवेल्स, और गुड जो होती है यानी अच्छाई, अच्छाई को पुरस्कृत किया जाता है या कह लीजिए सम्मानित किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा ऐसे यहीं पे फिनिश होता है। आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए, इसके सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर कर लीजिए। और इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो में ऐसे पढ़ेंगे वो होगा प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोज़गारी की समस्या। ठीक है, तो चलिए, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay friends, thank you, thanks for watching this video.